दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप अपने फ़ोन में Google Assistant से कुछ भी सर्च करते हैं, आप यहाँ पे माइक पे क्लिक करके सर्च करते हैं या फिर आप यहाँ पे होम बटन पे प्रेस करके Google Assistant खोल करके कुछ भी सर्च करते हैं, तो जो रिजल्ट होता है उसको गूगल स्पीक आउट करता है, मतलब बोल करके आपको बताता है। आप चाहते हैं कि वो बोल करके ना बताए, जो भी रिजल्ट है आप सिंपली इजीली पढ़ लें, ठीक है, वो ना बोल के बताए, तो आप इसको कैसे बंद करेंगे? इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप अपने फोन में गूगल वाला फोल्डर जो आपको दिखेगा आप इस पर क्लिक कर लीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको गूगल ऐप दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको अपनी प्रोफाइल वाला आइकन दिखेगा ऊपर की ओर, आप इस पर क्लिक करिएगा और इस पर क्लिक करने के बाद आप सेटिंग्स में चले जाइएगा। सेटिंग्स में जाते ही आपको यहाँ पे Google Assistant का ऑप्शन दिखाएगा, आप इस पर क्लिक करिएगा और इस पर क्लिक करते ही आपको नया इंटरफेस मिल जाएगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको नीचे की ओर स्क्रॉल कर लेना है। ओके, जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखाएगा, ये वाला असिस्टेंट वॉइस एंड साउंड्स का, आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करते ही आपको नया इंटरफेस मिलेगा। यहां पर आपको नीचे की साइड एक स्पीच आउटपुट का ऑप्शन दिखा रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे फोन लिखा है, आप इस पे क्लिक करिएगा और इस पे क्लिक करने के बाद आपके में कुछ लगा होगा फुल या फिर ब्रीफ, इस टाइप से, आपको नन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब जैसे ही आप नन पे क्लिक करके इसको सेलेक्ट कर देंगे, उसके बाद आप अपने फोन में यहाँ पे माइक पे क्लिक करके सर्च करेंगे कुछ, या फिर यहाँ पे Google Assistant खोल करके कुछ सर्च करेंगे, तो आपके में जो रिजल्ट होगा वो गूगल बोल करके नहीं बताएगा, आप उसको पढ़ सकते हैं, ठीक है, वो ऑटोमेटिक नहीं बोलेगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस, ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।